पंजाब के मुख्यमंत्री charanjit singh channi के helicopter को चंडीगढ़ के राजेंद्र पार्क से होशियारपुर जाने की परमिशन नहीं दी गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वीवीआईपी मूवमेंट के कारण charanjit singh channi के helicopter को रुकने के लिए कहा गया और चन्नी को होशियारपुर में राहुल गांधी के साथ चुनावी कार्यक्रम में हिस्सा लेना था, शामिल होना था। चन्नी का आरोप है कि राजनीति के चलते मुख्यमंत्री चन्नी के helicopter को लैंडिंग की परमिशन होने के बावजूद उड़ने की अनुमति ही नहीं दी गई, यानी कि helicopter उड़ने ही नहीं दिया गया, तो आप लैंडिंग कैसे करेंगे। तो पंजाब में charanjit singh channi ने ये आरोप लगाया। चन्नी ने क्या कहा, सुनिए।
बजे की helicopter की टेकिंग ऑफ परमिशन के बावजूद तकरीबन दो घंटे हो गए हैं चरणजीत चन्नी को इंतजार करते हुए। helicopter में भी बैठे रहे, उतरकर बाहर पर भी आ गए हैं और अभी भी लगा, लग रहा है कि इंतजार ही कर रहे हैं।
ऐसा है कि आज होशियारपुर में रैली थी, मैंने यहाँ से चंडीगढ़ से ग्यारह बजे उड़ान भरनी थी, लेकिन जब मैं जाकर helicopter में बैठा, जबकि मेरे पास परमिशन भी थी, वहाँ पर लैंडिंग की भी परमिशन थी, तो इन्होंने मुझे रोक दिया कि जी आप अभी उड़ नहीं सकते, आगे से क्लियरेंस नहीं हो रही है। तो मैं ग्यारह बजे से अब ढाई डेढ़ बज गया है, ढाई घंटे से ऐसे ही यहाँ बैठा हुआ हूँ खाली, और क्लियरेंस नहीं दे रहे। और ये मतलब प्रचार रोकना ये ज़्यादा अच्छी बात नहीं।
नहीं, क्या आपको लग रहा है कि इसके पीछे कोई राजनीति है? वजह ये दी जा रही है दरअसल कि प्रधानमंत्री ने यूपी से कानपुर से यहाँ पर आना था, तो उसकी वजह से नो फ्लाई जोन बना दिया गया एरिया को।
ये नो फ्लाई जोन, अब मुख्यमंत्री भी अपने आप में मुख्यमंत्री होता है स्टेट का, प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, ठीक है, उनका भी जहाज उतरने दो, मेरा helicopter भी उतरने दो। अब मेरे helicopter को रोका जा रहा है, लेकिन कोई बात नहीं।
नहीं सीएम साहब, इसके लिए जो प्रक्रिया है, परमिशन आप लोगों ने ली थी?
हमने ग्यारह बजे की यहाँ से उड़ने की और वहाँ उतरने की परमिशन हमारे पास है, तो ये अचानक कैंसिल करना सही नहीं है।
तो राहुल गांधी जी फिलहाल रैलियां कर रहे हैं, होशियारपुर में उनकी रैली हो चुकी है।
हम, मैंने वहाँ जाना था ना, मैंने वहाँ बोलना था, तो मुझे रोक दिया गया है। कोई बात नहीं, अभी मैंने इसके बाद सुजानपुर जाना है, वहाँ की भी क्लियरेंस नहीं हो रही, तो ऐसे कोई बात नहीं, मैं <laughs> वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बात कर लूँगा, लोग मुझे जानते हैं और मेरी सुनते हैं, अ, लेकिन ये राजनीति में कोई अच्छा रुझान नहीं है जो हो रहा है।
क्या आपको लगता है कि चुनाव प्रचार के अंतिम दिनों में जब प्रचार की ज्यादा जरूरत होती है तो इस तरह की कोई टैक्टिस की गई है कि आप यहीं पे फंसे रह जाएं?
नहीं, ये तो साफ है। अब मैंने जाना था, वो मुझे कह रहे हैं एक घंटे में मिल जाएगी, एक घंटे में मिल जाएगी, ढाई घंटे लगा दिए हैं। ढाई घंटे में गाड़ी में चला जाता, अगर मुझे कल ही परमिशन ना देते तो मैं सुबह गाड़ी में पहुंच जाना था वहां, लेकिन ये गलत है ये।